Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं दो बेस्ट जॉब्स के बारे में। दोनों की दोनों जॉब्स अलग अलग डोमेन में आई हैं। यहाँ पर बेस्ट पार्ट ये है कि आपका ये कम्प्लीटली Work From Home है, आपको कहीं भी नहीं जाना है। जिस कंपनी में ये जॉब आई है वो कंपनी काफ़ी स्टेबल कंपनी है और मैं आपको उसकी खुद की डायरेक्ट करियर पेज पर ले जाकर, ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाकर आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पर आपको श्योरिटी हो जाएगी, कोई भी चार्जेस नहीं है, कोई फ़ीस नहीं है और यहाँ पर hundred percent work from home है, फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि ये जॉब में एक्टिवली हायरिंग कर, कर रही है इनकी टीम, तो अगर आप यहाँ पर तुरंत अप्लाई करेंगे आपको रिवर्ट आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो अगर आप उनमें से हैं जिन जिनको जो लोग अप्लाई कर कर के परेशान हैं बट उनको जॉब नहीं मिल रही या उनको अर्जेंटली जॉब की ज़रूरत है, वो वेट नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पर ज़रूर से अप्लाई कर दीजिएगा। हाँ, अगर आप में से काफ़ी लोग हो सकते हैं जिनका रिवर्ट नहीं आता हो कंपनीज़ में से, तो प्लीज़ आप अपना एक बार रेज्यूम चेक करिए। बहुत से ऐसे ए आई प्लेटफॉर्म्स हैं जहां पर आप अपना रेज्यूम डालेंगे, रेज्यूम डालते ही आपको सारी वो आ, आपकी गलतियां या फिर क्या इसमें चेंजेस होना चाहिए आपके रेज्यूम में, सब कुछ बता देंगे। तो ऐसे प्लेटफॉर्म्स को यूट्यूब पे सर्च कर लीजिए, गूगल कर लीजिए। अगर आपको हमारी हेल्प की ज़रूरत है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर पिंग कर सकते हैं। तो अपना रेज्यूम को पहले ठीक करिए, उसके बाद आप अप्लाई करिए, क्योंकि जो फर्स्ट स्टेप होता है उसमें आपका रेज्यूम के बेसिस पर ही आप शॉर्टलिस्ट होंगे, वो आपको पहचानते नहीं हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम डिटेल में समझ लेते हैं कि जॉब है क्या, कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है और इसके बाद का प्रोसेस क्या रहेगा। बट उससे पहले चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जिससे कि ये जो डेली जॉब अपडेट्स हम आपके लिए लेकर आते हैं इनको आप मिस ना करें। साथ ही साथ आप हमारा whatsapp Channel और Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिससे कि आप ये लेटेस्ट अपडेट्स मिस ना करें। आगे बढ़ते हैं, हम आ गए हैं डिट्टो की करियर पेज पर। यहाँ पर जब आप स्क्रॉल डाउन करेंगे आपको ये लिंक आपको ये लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर एक्चुअली तीन जॉब्स थी। तो पहली जॉब जो थी वो काइंड ऑफ, हाँ यहाँ पर है पहली जॉब इंश्योरेंस एडवाइज़र और दूसरा है कस्टमर सर्विस क्वालिटी एग्जीक्यूटिव। तो यहाँ पर हम ये वाली जॉब देख लेते हैं, कस्टमर सर्विस क्वालिटी एग्जीक्यूटिव की। यहाँ पर बेसिकली करना क्या है हमको, एक सेकेंड, हम डेस्कटॉप मोड में चेंज कर लेते हैं। तो आप में से देखिए जिनको नहीं आता है ना डेस्कटॉप मोड में, अगर आप मोबाइल से फॉर्म भरते हो या मोबाइल से लिंक खोलते हो तो बहुत से लोग बोलते हैं कि हमको आ, हम फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, हमको इश्यूज़ आ रहे हैं। तो मैं वो भी आपको इसी वीडियो में बता देती हूँ। साइड में आपको ये जो थ्री डॉट्स दिख रही हैं, आप इन पर क्लिक करेंगे और ये डेस्कटॉप साइड आपका ऑन हो जाएगा। तो आपको एक नॉर्मल जो लैपटॉप की स्क्रीन होती है उस तरीके से आपको वैसा इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए कस्टमर सर्विस क्वालिटी एग्जीक्यूटिव की बात करेंगे हम पहले तो ये फुल टाइम जॉब है, सबसे ऊपर क्लियरली लिखा है, हंड्रेड परसेंट रिमोट है, वर्क फ्रॉम होम है, कहीं भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। करता क्या है Ditto? We help people to buy insurance. ये इंश्योरेंस ख़रीदने में हेल्प करता है, इंश्योरेंस एडवाइज़र्स हैं, इंश्योरेंस बेचते हैं और बाकी सारी इन सब चीज़ों में डील करते हैं। We explain health and life insurance in the language user understand. जिस तरीके से लोग जो कस्टमर्स हैं इनके जिस भाषा में वो समझेंगे उस भाषा में ये समझाते हैं। We curate and offer personalised recommendations, मतलब डिपेंड करता है, ऐसा नहीं है कि इनके जो प्लान्स हैं उसके बेसिस पर ये इंश्योरेंस देंगे। ये कस्टमर की सुनते हैं पहले और कस्टमर के अकॉर्डिंग ही ये अपने प्लान्स को बताते हैं। ठीक है, ये ज़ेरोधा तो आपने सुन ज़ेरोधा तो आपने सुना ही होगा, काफ़ी अच्छा ब्रांड है, वो काफ़ी इंडिया की लार्जेस्ट लार्जेस्ट स्टॉक ब्रोकर है, तो इन्होंने फंड किया है डिट्टो को। आपका क्या रोल रहेगा? तो आपको मॉनिटर करना पड़ेगा, कॉल्स मॉनिटर करनी पड़ेंगी। तो बेसिकली ये जो कस्टमर से बात होती है इनकी, उन कॉल्स को आपको रिकॉर्डिंग दी जाएगी, उन रिकॉर्डिंग्स को आपको ऑडिट करना पड़ेगा, मतलब आपको उन रिकॉर्डिंग्स को सुनना पड़ेगा और उसके बेसिस पर आपको उनको बताना पड़ेगा कि क्या इसमें गलतियां हैं या हम और बेहतर तरीके से कैसे हम बात कर सकते थे, इस टाइप से। ठीक है, तो आपको developing, creating, implementing quality process, आप बेसिकली ऑडिटर हैं यहाँ पे। फीडबैक प्रोवाइड करना पड़ेगा जो भी आपने रिकॉर्डिंग सुनी है। इसके लिए आपको ट्रेनिंग भी दी जाएगी क्योंकि एज अ फ्रेशर हायर कर रहे हैं तो ट्रेनिंग ऑफ कोर्स मिलेगी आपको। ठीक है, और यहाँ पर नेक्स्ट आता है एक्सपीरियंस की बारी। तो अगर आप फ्रेशर हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आपको ज़ीरो से थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है, एक आध साल का एक्सपीरियंस भी है, थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए क्योंकि आप बात करेंगे, आप ज़रूरी नहीं है इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छा होना चाहिए, कस्टमर अगर हिंदी समझता है तो आपका हिंदी भी फ्लुएंट होना चाहिए। कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं, स्लैंग्स होते हैं जो आपको यूज़ नहीं करने हैं, तो ये सारा कुछ आपको ट्रेनिंग में बताया जाएगा। बट मेक श्योर करिएगा कि एटलीस्ट बोलने थोड़ा बहुत हिंदी एंड इंग्लिश, हिंदी तो अच्छी आनी चाहिए, इंग्लिश भी आपको इतना आना चाहिए कि आप बातचीत कर सकें, नॉर्मल कॉन्वर्सेशन कर सकें, प्लस समझ सकें। Strong sense of ownership and leadership quality होनी चाहिए, excellent listening and analytical skills, and अगर आप सुनेंगे अच्छे से तभी आप ऑडिट कर पाएंगे। Please find the application process. ठीक है, तो एप्लीकेशन प्रोसेस का लिंक आपको मिल रहा है। बेसिकली एप्लीकेशन प्रोसेस में करना क्या है, should we like your application we will send you a link. अच्छा, आप यहाँ पर अप्लाई कर देंगे तो आपको एक लिंक आएगा जिसमें आपको शॉर्ट वीडियो रेज्यूम रिकॉर्ड करना पड़ेगा, मतलब अपने बारे में थोड़ा सा बताना पड़ेगा। Please take the time to check your inbox. Form भरने के बाद इनबॉक्स ज़रूर चेक करना है आपको। रिमोट वर्क है, देखिए एल पी आपको सी टी सी दे रखा है four lakh fifty four thousand six hundred, ये आपका स्टार्टिंग सी टी सी रहेगा। ठीक है, प्लीज़ नोट, ओके फ्रॉडुलेंट तो नहीं है क्योंकि ये इनकी डिट्टो वेबसाइट है। अगर आपको कोई इशू आता है यहाँ पर या फिर आपको रिवर्ट नहीं आता है काफ़ी टाइम तक, तो आप इस मेल में इन इस ईमेल आईडी के थ्रू इनको मेल कर सकते हैं, इनसे पूछ सकते हैं।
ठीक है, नेक्स्ट जॉब के बारे में अप्लाई बटन पे, वो जो टॉप में अप्लाई बटन था उसमें क्लिक करके हम नॉर्मली अप्लाई कर देंगे। अब एडवाइजरी डिपार्टमेंट में जॉब आती है, वो है इंश्योरेंस एडवाइज़र। अब आप पहली बात तो ये समझ लीजिए कि आपका काम सिर्फ बेचने का नहीं है, आप यहाँ पर सेल्स में काम नहीं कर रहे हो, आपको कोई टारगेट नहीं दिया जाएगा कि नहीं आपको तो ये अचीव करना ही करना है। आप एडवाइज़र हैं, आप कस्टमर को सुनेंगे, उनकी क्वेरी को देखेंगे कि किस टाइप का इंश्योरेंस उनके लिए बेस्ट फिट होगा, उस टाइप से आप उनको सजेस्ट करेंगे और क्यों ज़रूरी है क्या है। तो कुछ कस्टमर्स होते हैं जिनको अवेयरनेस नहीं होती है, आप उनको एक्सप्लेन करेंगे और अगर आप सेल्स कर लेते हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी बात है, सोने पे सुहागा जैसी चीज़ है। कोशिश तो करना है कि आपको अचीव करना पड़ेगा, लेकिन जब टारगेट्स नहीं रहेंगे आपके ऊपर एक वो, तो आप आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक चीज़ ध्यान से सुन लीजिए कि एक सेकंड, हाँ, आपको करना क्या है, इनकी रिक्वायरमेंट्स क्या क्या हैं। एक्सेलेंट कम्युनिकेशन स्किल होना चाहिए, attention to details, language powerness proneness होनी चाहिए, मतलब लैंग्वेज जो भी आप बोल रहे हो उसमें आपका फ्लुएंसी होना चाहिए। इसके बाद बारी आती है टेक सेवीनेस, थोड़ा बहुत आपको नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का, वो तो ऑब्वियस है अगर आप वर्क फ्रॉम होम काम कर रहे हो। इन्फ्लुएंशियल स्किल्स होना चाहिए कि आप दूसरे को अपन इन्फ्लुएंस कर सकें। पर्क्स एंड बेनिफिट्स क्या होंगे अगर आप यहाँ पर काम करते हैं तो आपको तो वर्क फ्रॉम होम मिलने वाला है, अपॉर्चुनिटी ग्रोथ काफ़ी अच्छा है, कॉम्प्रिहेंसिव हेल्थ इंश्योरेंस मिलेगा आपको, कॉम्पिटिटिव सैलरी मिलेगी यहाँ पर चार lakh fifty four lakh fifty thousand fifty four thousand six hundred की सैलरी है, लगभग साढ़े चार लाख रुपए। और यहाँ पर आपको इंसेंटिव्स भी मिलेंगे। ठीक है, यहाँ पर कुछ ट्रेनिंग होंगी, ट्रेनिंग के बाद आपको इंसेंटिव्स मिलने शुरू हो जाएंगे। इसके अलावा लीव्स लीव भी मिलेंगी, जो भी प्लान्ड लीव्स होती हैं आपकी नॉर्मली, जो आप as a full time employee आपको जो मिलती हैं। ऑफ साइट एंड इवेंट्स भी होते रहते हैं, तो आप वहाँ पर ज्वाइन भी कर सकते हैं इनकी टीम को। ठीक है, तो ये सारा पढ़ लीजिएगा। उसके बाद अच्छा, मैंने इसको डेस्कटॉप मोड पे किया है, हाँ। तो यहाँ पर इंटरव्यू का प्रोसेस कैसा होगा, इसमें इंटरव्यू होगा क्योंकि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स चेक करेंगे। ठीक, तो यहाँ पे वार्म welcome किया जाएगा, पहले तो एक इंट्रोडक्शन वाला कॉल होगा, फिर showcase your skills and potential task one होगा, सेकंड होगा deep diaper sorry dive deeper into the role and showcase your expertise, final managerial round होगा। अब यहाँ पे तो सिंपल सिंपल दे रखा है तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, बट जैसे ही आप फर्स्ट राउंड क्लियर करेंगे आपको डिटेल्ड मेल आएगा जिसमें आपका टास्क वन होगा, टास्क टू होगा, सब कुछ उसमें दिया रहेगा। अगर आपको इसमें इशू आता है या आगे का प्रोसेस आप शॉर्टलिस्ट हो जाते हो, सेकंड टास्क वन में पहुंचते हो, टास्क टू में पहुंचते हो, आपको मेल समझ में नहीं आता है, तो आप हमें इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं और हम आपको आपकी हेल्प कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर दोनों में अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने का प्रोसेस सिंपल सा है, आप नीचे जाएंगे, अप्लाई रेज्यूम करेंगे और नॉर्मल अपनी जनरल जो भी डिटेल्स हैं वो फिल कर देंगे। और यहाँ पर लैंग्वेजेस कौन कौन सी आती हैं, ये जो नॉर्मल जनरल चीज़ें हैं। आप फैल्कन में जा जाना चाहते हैं या ब्लिस में जाना चाहते हैं तो ऊपर दिया है फैल्कन में क्या करना पड़ेगा। इनका ऐसा कुछ रहता है कि फैल्कन में सिक्सटी परसेंट कॉलिंग है, ज़्यादा कॉलिंग है, लेस आ, मतलब जैसे for example sixty percent calling है तो फोर्टी परसेंट व्हाट्सएप चैट है। और टीम फैल्कन में शायद कॉलिंग ज़्यादा है, चैट कम है, एंड टीम ब्लिस में चैट ज़्यादा है, कॉलिंग कम है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप क्या लेना चाहते हो, अपना टाइम जोन चूज़ कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। बाकी सारी डिटेल्स आप अपने अकॉर्डिंग फिल कर सकते हैं और उसके बाद I am not a robot पे क्लिक करके सबमिट कर दीजिए। तो ये आज का जॉब था, उम्मीद करते हैं इंटरेस्टेड है। आ, मतलब एक सेकेंड मैं देख रही हूँ, अगर आपको फैल्कन वाला मिल जाता है ना तो आपका कन्फ्यूजन दूर हो जाएगा। I think वो ऊपर ही है कहीं, हाँ ये रहा। देखिए टीम ब्लिस में क्या करना है आपको, फोर्टी परसेंट जो टाइम होगा वो आपको कस्टमर को डायरेक्ट कॉल करके समझाना पड़ेगा, एडवाइस देनी पड़ेगी, और जो आपका बाकी का सिक्सटी परसेंट है वो आपको नॉर्मल चैट के थ्रू भी समझा सकते हैं। इसका टाइम रहेगा two P M to eleven A M eleven P M, रात के दो बजे से ग्यारह बजे तक, ठीक है। रात का नहीं, सॉरी शाम का, ये आफ्टरनून शिफ्ट है, नाइट शिफ्ट तो नहीं बोलेंगे इसको, आफ्टरनून शिफ्ट है, दिन में दो बजे से रात में ग्यारह बजे तक। और यहाँ पर एक टीम फैल्कन है जिसमें sixty percent of the time आपको कॉलिंग में करना पड़ेगा। तो टीम ब्लिस में कम कॉलिंग का काम है, बट टीम फैल्कन में ज़्यादा कॉलिंग का काम है। प्लस इसमें जो टाइमिंग है वो सुबह का है, सुबह दस बजे से शाम को आठ बजे तक, ठीक है। तो ये इसके अकॉर्डिंग ही फॉर्म फिल करिएगा जिसमें भी आप कंफर्टेबल हैं, एप्लीकेशन सबमिट कर दीजिएगा। प्लस अपने मेल पर आपको एक्टिव रहना है। आज के लिए बस इतना ही। जॉब में अगर आप इंटरेस्टेड हैं अप्लाई ज़रूर कर देना। आपके आसपास हंड्रेड एंड वन परसेंट ऐसे लोग होंगे जिनको जॉब की ज़रूरत है, उनके साथ प्लीज़ शेयर करिए, क्योंकि मेरा मानना है अगर आप किसी और की मदद करेंगे तो आपके पास भी कहीं ना कहीं से हेल्प पहुंच ही जाएगी। तो आप उनकी भी हेल्प करिए। और अगर आपको इंटरेस्टेड हैं आप वर्क फ्रॉम होम में या किसी और पर्टिकुलर फील्ड में आप जॉब ढूंढ रहे हो, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट न्यू जॉब में। Thank you for watching.